नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राणा यशवंत और आप देख रहे हैं इन खबर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हरियाणा की जीत के बाद से पार्टी दफ्तर पर जो संबोधन दिया, उस संबोधन में कांग्रेस के लिए कुछ कड़वी, तीखी और बड़ी बातें, आप गंभीर भी कह सकते हैं कांग्रेस के लिहाज से। पार्टी और पार्टी के नेता देश के विरोध में क्या कर रहे हैं, आज उस मामले को हम दरकिनार करते हैं। लेकिन उन्होंने जो दूसरी बड़ी बात कही कि कांग्रेस एक परजीवी पार्टी है, इसको टटोलते हैं, समझते हैं और फिर यह समझना भी आसान हो जाएगा कि राहुल गांधी को जिस तरीके से बहुत बड़े राष्ट्रीय नेता और भावी प्रधानमंत्री के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाता है, क्या कांग्रेस ने अपने आप को उस तरीके से तैयार कर रखा है। यानी कि कांग्रेस का अपना ढांचा ऐसा है जिसके ऊपर वो एक ऐसी छत ले सके जो प्रधानमंत्री के पद की हो और राहुल गांधी के साथ हो। यानी कि आपकी दीवारें, आपके खंभे, आपकी नींव, यह सब कुछ मजबूत है क्या? और अगर प्रधानमंत्री ऐसा कहते हैं कि वो परजीवी पार्टी है, इसका मतलब यह है कि वो अपने बूते जी नहीं सकती है, वो दूसरों का खून पी करके ही जिंदा रहेगी, यानी किसी के सहारे ही वो चल सकती है। उन्होंने यह भी कहा कि लोकसभा के चुनाव में कांग्रेस के पास जितनी सीटें आई, निन्यानवे सीटें हैं, आधी से ज़्यादा सीटें सहयोगियों के कारण मिली। कांग्रेस अगर कहीं भी सहयोग में नहीं है, अकेले है, तो फिर वो लगातार हारती चली जाती है और जहां कहीं भी सहयोगियों ने उस पर भरोसा किया, वहां उन लोगों ने नुकसान उठाया। अब यह एक पृष्ठभूमि है जिसके आधार पर हम कांग्रेस को देखने की कोशिश कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि जहां से भी कांग्रेस जाती है एक बार, तो वो फिर जाती ही रहती है, 20 साल, 30 साल, 40 साल, 50 साल। बीजेपी के साथ अच्छी बात यह है कि बीजेपी की सरकारें जिन राज्यों में आ जाती हैं फिर उन राज्यों में बनी रहती हैं और बीजेपी के राज्यों के बने रहने और कांग्रेस के लगातार दूर होते रहने में एक समानता है कि जितनी देर तक बीजेपी बनी रहेगी उतनी देर तक कांग्रेस दूर रहेगी। ज़्यादातर राज्यों में, कुछ राज्यों को छोड़ दें तो बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों को। लेकिन कहाँ कहाँ क्या क्या हुआ है। पश्चिम बंगाल में 70 के दशक से, यानी कि लेफ्ट पार्टीज ने 3 दशकों तक राज किया। उसके बाद 2011 से ममता बनर्जी 2023 तक 13 साल उनका शासन हो गया। तो लगभग चार साढ़े चार दशकों से कांग्रेस पश्चिम बंगाल से बाहर है। 42 लोकसभा सीटें आती हैं पश्चिम बंगाल में।
उसके पड़ोस में राज्य है असम। असम में 10 साल से कांग्रेस बेदखल है सत्ता से और आज उसके पास ढांचा नहीं है, उसके पास बड़ा कोई नेता नहीं है, उसके कार्यकर्ता नहीं है, संगठन बहुत ही लचर कमज़ोर है। जाहिर है जहां कहीं भी ऐसी स्थिति होगी वहां बीजेपी के लिए फायदेमंद होगा। और असम कुल मिलाकर के बीजेपी के लिए अब एक ऐसा राज्य हो गया है जो मध्य प्रदेश और गुजरात की तरह आगे बढ़ सकता है। उसकी ज़मीन ऐसी बन गई है, चौदह सीटों का राज्य है। अरुणाचल प्रदेश में भी दो दफ़ा बीजेपी रह चुकी है और आगे भी लगता है कि बीजेपी के अलावा कांग्रेस ने जो अपनी ज़मीन बना रखी थी वो धीरे धीरे गंवाती हुई चली जा रही है। दो सीटों का राज्य वो है। तो बयालीस और चौदह, छप्पन और दो, अट्ठावन सीटें तो यहीं आती हैं। नीचे आप झारखंड में आइए। झारखंड में अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा ना हो तो कांग्रेस के पास अपना कोई नेता जनाधार नहीं है। दो, एक दो नेता जो वहाँ थे उन नेताओं की या तो उनका निधन हो गया या फिर अब धीरे धीरे वो खत्म हो चले हैं, उनका ज़मीनी सरोकार लगभग मिट गया है। तो बीजेपी और झारखंड मुक्ति मोर्चा, ये दो ऐसे दल हैं जो झारखंड में आमने सामने की लड़ाई लड़ते हैं। इन दोनों के साथ जो भी दल होते हैं उनको फायदा मिलता है, संगठन, सदस्य और संसाधन। चुनाव के लिए, राजनीति करने के लिए, सत्ता में पहुंचने के लिए इन्हीं दोनों दलों के पास है। और यहाँ कांग्रेस जैसे ही जेएमएम से बाहर जाती है उसके पास एक भी लोकसभा सीट वहाँ से निकाल ले, चौदह लोकसभा सीटों का राज्य है, संभव ही नहीं है। तो यह भी उसके लिए एक बड़ी परेशानी का कारण है। तो ये आ गया आपके पास झारखंड। तो असम, पश्चिम बंगाल, झारखंड। अब आते हैं आप बिहार। बिहार में लालू प्रसाद यादव आरजेडी, आरजेडी के साथ अगर कांग्रेस गठबंधन में नहीं है तो कांग्रेस के पास अपना कोई आधार नहीं है। चालीस सीटों का राज्य है और चालीस सीटों के राज्य में एक या दो सीट भी आप ऐसी बता दें जहां कांग्रेस अपने बूते जीत सकती हो, बशर्ते कि बीजेपी और आरजेडी यह दोनों मैंने एनडीए और महागठबंधन दोनों चुनाव मैदान में हों और कांग्रेस अकेले लड़ रही हो, ये संभव ही नहीं है। उसके बाद उत्तर प्रदेश 1990 से लेकर के आज तक लगभग ढाई दशक, साढ़े तीन दशक हो गए। साढ़े तीन दशकों से बीजेपी उत्तर प्रदेश से बाहर हो गई। देश के सबसे बड़े राज्य जहां 80 लोकसभा सीटें आती हैं, उस राज्य से कांग्रेस आज की तारीख में सत्ता से साढ़े तीन दशकों से बाहर है और समाजवादी पार्टी ना हो तो इस बार के चुनाव में जितनी सीटें कांग्रेस के हिस्से आ गई हैं, गनीमत है कि समाजवादी पार्टी के साथ वो थी। अपने बूते उसके पास 2014-2019 दोनों के नतीजे हैं कि एक सीट या फिर दो सीट।
इस बार अगर अपने बूते अकेले लड़ रही होती तो उसके पास शून्य सीटें होती। तो 80 सीटें उत्तर प्रदेश की, 40 सीटें बिहार की, 120 सीटें, 14 सीटें झारखंड की, 134 सीटें, 40 42 सीटें पश्चिम बंगाल की, तो 160, बासठ और 14 सीटें असम की, बहत्तर, छिहत्तर, दो अरुणाचल, अठहत्तर, एक सौ अठहत्तर सीटें तो यही हो गई। मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, इन राज्यों में, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, इन दोनों राज्यों में कमलनाथ और दिग्विजय सिंह के बाद कांग्रेस के पास कोई इतना बड़ा नेता जनाधार का नहीं है जो कांग्रेस को बचा ले जाए, क्योंकि संगठन के पास जो शीर्ष नेतृत्व है उसके पास कोई करिश्मा नहीं है। तो जब ऊपर करिश्मा नहीं होता, अगर आप इंदिरा गांधी नहीं हैं, आप राजीव गांधी नहीं हैं, आप पंडित नेहरू नहीं हैं, और धीरे धीरे वो ग्राफ लगातार गिरता हुआ चला जा रहा है और ज़मीन पर कांग्रेस सिमटती चली जा रही है। तो ज़मीन पर पार्टी अगर फैली रहती है तो नेता का जो कद होता है बड़ा होता है, उसकी ताकत हैसियत बहुत बड़ी होती है। लेकिन सिमटती हुई पार्टियों के साथ जो नेता खड़े होते हैं उनका कद भी लगातार उसी अनुपात में छोटा होता चला जाता है। राहुल गांधी के साथ ऐसा ही है। तो मध्य प्रदेश में आप देख लीजिए कि 2003 से आज तक बीच में अगर मैं 15 महीनों की सरकार कमलनाथ की हटा दूं, 18 महीनों की, तो आज तक लगातार बीजेपी बनी हुई दो दशक हो गए उसको, या उससे ज़्यादा हो गए। तो दो दशकों से बीजेपी वहाँ है। गुजरात में आप देख लीजिए कि दो दशकों से ज़्यादा, ढाई दशकों से भी ज़्यादा हो गया, 1995 से लेकर के आज तक वहाँ गुजरात में बीजेपी ही है। और कांग्रेस इस बार जिस तरीके से विधानसभा चुनाव हारी है कि बीजेपी ने वहाँ ऐतिहासिक रिकॉर्ड बना दिया है, उसके बाद से वहाँ के बचे कुचे नेताओं की शक्ति भी क्षीण हो गई है। लगभग वो शून्य नेता हो गए हैं, यानी कि उनके पास अब कुछ बचा नहीं है, चाहे वो शक्ति सिंह गोहिल हो या फिर उनके साथ बाकी जो कांग्रेस के नेता हैं वो हैं, चाहे भरत सिंह सोलंकी हो या चुड़ासमा हो। तो इन सब लोगों के साथ नहीं चल सकता। मान लो भरत सिंह सोलंकी की बात करता हूँ, राजस्थान को छोड़िए आप। राजस्थान में अशोक गहलोत के बाद और सचिन पायलट के बाद, अब चूंकि दोनों बहुत मजबूत जनाधार के नेता हैं, जैसे मध्य प्रदेश में कमलनाथ जनाधार के नेता हैं, कर्नाटक में आज की तारीख में जो कांग्रेस का नेतृत्व है वहाँ नेता जनाधार के हैं। राजस्थान, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और तीनों राज्यों में स्थितियां वैसी हैं जैसी हरियाणा में रही, जहां टकराव है नेताओं के बीच में, स्थानीय नेताओं के बीच में, और उस टकराव को ख़त्म कर पाने, पाट पाने या फिर उस स्थिति को अपने हाथ में ले लेने की हैसियत में राहुल गांधी नहीं है। इसलिए यहाँ टकराव जो है वो पार्टी के लगातार नुकसान दे रहा है।
मध्य प्रदेश में लगभग खत्म हो चुकी है पार्टी। राजस्थान में अशोक गहलोत, सचिन पायलट के बाद कोई बड़ा नेता है नहीं और दोनों के बीच पटती नहीं है। हरियाणा में अनबन और खटपट ने ही ला करके कांग्रेस को वहाँ बिठा दिया है। तो इन तीनों राज्यों में भी पार्टी का बहुत बड़ा जनाधार या बड़ा नेता आपको दिखेगा नहीं और यहाँ कोई साथी दल नहीं है जो बीजेपी के मुकाबले में कांग्रेस का साथ दे करके और सीटें दिलवा दे, जैसा उत्तर प्रदेश और बिहार में या महाराष्ट्र में हो सकता है। कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, ये दो ऐसे राज्य हैं जहाँ अभी कांग्रेस के पास अपना जनाधार है। तो इन दोनों राज्यों को ही आप देख लीजिए, कर्नाटक के अट्ठाईस सीटें और तेलंगाना की पंद्रह सीटें, तो अट्ठाईस सीटें और दस, अड़तालीस, पाँच, अड़तीस, पाँच, तैंतालीस, तैंतालीस सीटों की ये दो राज्य हैं। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश एक राज्य है जहां आपके पास अकेले लड़ने का कुव्वत है, लेकिन वहां भी एक दो नेता ही आपके हैं, अगर वो हट जाते हैं तो फिर उसके बाद दिक्कत नहीं है। तो कर्नाटक, तेलंगाना, ये दो राज्य, मैं राजस्थान को मान लेता हूं कुछ हद तक, जब तक अशोक गहलोत, सचिन पायलट हैं, तीन राज्य। इन तीन राज्यों के बाद एक भूपेंद्र सिंह हुड्डा हैं। अब भूपेंद्र सिंह हुड्डा की राजनीति लगभग खत्म होने लगी है, अब उम्र उनका साथ नहीं देगी। जाहिर है कि उनके बेटे के पास अब ये कमान आएगी और दीपेंद्र हुड्डा के साथ कांग्रेस के बाकी जो नेता हैं, रणदीप सिंह सुरजेवाला या फिर कुमारी शैलजा, वो कितना चल पाएंगे और दीपेंद्र सिंह हुड्डा अपने पिता की विरासत को कितना उसी, उसी मजबूती के साथ पकड़ के आगे बढ़ा पाएंगे, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। इसलिए यहाँ भी संकट में है कांग्रेस, फिर भी मैं मान लेता हूँ। तो हरियाणा, हरियाणा, तेलंगाना, कर्नाटक, मध्य प्रदेश को मान लीजिए और राजस्थान को भी कुछ हद तक मान लीजिए, जब तक कमलनाथ दिग्विजय सिंह हैं और वहाँ अशोक गहलोत और सचिन पायलट हैं। तो आप कुल मिलाकर के देखिए तो उनतीस सीटें राजस्थान की और 25 मध्य प्रदेश की और 25 सीटें राजस्थान की, तो 25, 50 और 4 54 सीटें, 15 सीटें तेलंगाना की, चौवन और 10 चौंसठ, पाँच, उनहत्तर सीटें और 28 सीटें कर्नाटक की, तो उनहत्तर और 20 69, 79, 89 और 8 तो 90, 97, तो 97 सीट्स आपकी जो हैं जहां आप लड़ सकते हैं। इसके अलावा केरल हो, तमिलनाडु हो, महाराष्ट्र हो, इन सब जगहों पर आप अपने साथी दलों के साथ नहीं हैं तो आपके नेता नहीं हैं, नहीं हैं, एक नेता नहीं है जो अपने बूते एक लोकसभा सीट जिता दे। तो आप एक सौ अड़सठ उनहत्तर सीटों पर राष्ट्रीय राजनीति करना चाहते हैं, प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, है कहाँ? जमीन ही नहीं है। तो नरेंद्र मोदी अगर कहते हैं कि कांग्रेस एक परजीवी पार्टी है और जहां कहीं भी वो सीधे मुकाबले में होती है वो बाहर हो जाती है और फिर उसके बाद इतने समय तक बाहर रहती है कि वो बाहर ही बाहर रहती है और बीजेपी की सरकारें लगातार बनती चली जाती हैं। बीजेपी ने एक ताकत उसके पास ये है कि नरेंद्र मोदी आज की तारीख में करिश्माई नेता हो सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि नरेंद्र मोदी के साय में बाकी नेता वो पैदा नहीं करती है। उसके पास योगी हैं, आप देखिए हरियाणा में जाके देखिए स्ट्राइक रेट योगी का, 65-70% है। हरियाणा में सबसे अधिक डिमांड किसी नेता की थी तो योगी की थी। योगी जैसा नेता है। हेमंत विश्व शर्मा को उन्होंने दूसरी पार्टी कांग्रेस से आए हुए नेता को, कांग्रेस ने अपने नेता को खड़ा नहीं किया, लेकिन हेमंता को बीजेपी ने खड़ा करके मजबूत कर दिया है। देवेंद्र फडणवीस है, मजबूत नेता हैं। और झार छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, इन तीनों राज्यों में नए मुख्यमंत्री चेहरे को ला करके उन्होंने धीरे धीरे उनको इनकलकेट करना शुरू किया है। और हरियाणा, nayab singh saini पिछड़ों का एक बड़ा चेहरा, तो इस तरीके से चेहरों को बीजेपी बड़ा करती चली जा रही है। और कोशिश यह है कि नरेंद्र मोदी जब राजनीति से बाहर हों तो उसके पास नेताओं की एक ऐसी बैटरी हो जो देश में अपनी पकड़ और उसका जो अपना बनाया हुआ जनाधार है उसको सहेज सकें, समेट सकें और आगे संगठन के साथ बढ़ा सकें। ये संकट है कांग्रेस के साथ। कांग्रेस के पास संगठन नहीं है, नेता जो पुराने हैं वो धीरे-धीरे राजनीति से बाहर जाएंगे तो नए चेहरों की बहुत कमी है। आप कुल मिला के देख लीजिए तो एक सचिन पायलट और एक दीपेंद्र हुड्डा, ये दो लोग आपके पास मिलेंगे। कन्हैया कुमार बिहार में, जिनके पास अपना कोई जनाधार नहीं है। तीन नेता नए हैं, बाकी कोई नया नेतृत्व है ही नहीं पार्टी के पास। असम में जाकर के आप, असम में एक नेता आपको मिलेंगे, उनके पास भी जनाधार नहीं है। और ये चार पांच नेता आपके पास हैं और इन नेताओं के बूते पार्टी अगर चलना चाहती है और वो सपना बुनती है कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनेंगे और संगठन जो है एक दिन देश का नेतृत्व करेगा, कांग्रेस नेतृत्व करेगी और बाकी दल उनके साथ चलेंगे, तो ये सपना दूर की कौड़ी की तरह है। ममता बनर्जी के पास भी बहुत लंबा अब बचा नहीं है समय, तो 10 साल और वो राजनीति में 12 साल रह सकती हैं। नीतीश कुमार बाहर हो रहे हैं, आप मुलायम सिंह यादव हैं नहीं, लालू प्रसाद यादव बाहर हो रहे हैं। तो नई जो लीडरशिप देश में है वो लीडरशिप राहुल गांधी को स्वीकार करेगी, ये बहुत मुश्किल सा काम है। ना तो अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव या पी के प्रशांत किशोर, अरविंद केजरीवाल या फिर स्टालिन के बेटे दयान उदयनिधि, तो इस तरह के जो लीडर हैं, इन लीडर के साथ राहुल गांधी की अपनी जो बनेगी वो कैसी बनेगी, समीकरण कैसा बनेगा और ये लोग उनको अपना लीडर मान लेंगे, इस उम्मीद में अगर कांग्रेस चलती है, बजाय इसके कि वो अपने बूते देश में शासन करने की स्थिति बना पाए, तो फिर उसकी एक नासमझी है। और इस नासमझी में कांग्रेस के सारे नेता हैं, उसमें राहुल गांधी को भी मान कर चलता हूँ। तो संगठन के लिए काम करना, ज़मीन पर अपनी स्थिति को मजबूत करना, जनाधार बढ़ाना, सांगठनिक ढांचे को कैसे बड़ा किया जाए, जनाधार के नेताओं को कैसे खड़ा किया जाए और बीजेपी के मुकाबले में अपने को लाने के लिए बाकी राज्यों में भले ही कुछ समय के लिए पीड़ा सहनी पड़े तो सह करके भी अपनी स्थिति को मजबूत किया जाए। अपने खून, जो रगों में दौड़ता हुआ खून है, वो अपना जिस्म है, इसके बूते आप दौड़ तो सकते हैं, दौड़ सकते हैं, आप रेस लगा सकते हैं, जीत सकते हैं, लेकिन बैसाखी के आधार पर आप कभी भी रेस में नहीं जा सकते हैं और रेस के लायक आप समझे नहीं जा सकते हैं। तो आज की तारीख में नरेंद्र मोदी जो कह रहे हैं कि कांग्रेस एक परजीवी पार्टी हो गई है, वो अपने बूते नहीं चल सकती है, तो वो बात सही कह रहे हैं और इस बात को कांग्रेस को गंभीरता से लेना चाहिए। लोकतांत्रिक व्यवस्था में आपको अपनी पार्टी, अपने संगठन, अपनी जीत और अपने, अपनी संख्या पर ही भरोसा करना चाहिए और उसके बूते ही आप सरकार बना सकते हैं, चला सकते हैं। बाकी सारी बातें जो होती हैं वो समन्वय की होती हैं, साझेदारी की होती हैं, समय की होती हैं और उसके लिए आपको बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। और आज की तारीख में स्थितियाँ जो हैं कमोबेश वो वहीं खड़ी हैं जहाँ प्रधानमंत्री कह रहे हैं कांग्रेस के लिए।